नमस्कार साथियों मैं हूँ सरवन यादो और आप देख रहे हैं निव सोट अभी हम जिस जगह पर बैठे हैं इस जगह का नाम है इंद्रपूरी आप देख सकते हैं तस्वीरों के माध्यम से यह जो जगह है रोताह जिला का यह अंतिम छोर है आप इसे अगर पूल को आपको ऐसा लगे का मानो हम यहीं वह जाएं यहीं पर कहीं अगल वगल घर बनाकर रहने लगें ऐसा द्रीश है और यह जो नदी है अब देख सकते हैं फिलहाल के अभी एक से दो फाटा खोले गए हैं और इतना पानी बह रहा है इस तो तीन वर्सों से देखा जा रहा है क जिसके चलते हैं जो दूर से लगाते हैं यहां पर देखने उन लोग का कुछ आना जाना भी कम हुआ है लेकिन फिर भी सरकार इस पर काफी ध्यान दे रही है इसको संदरी करन करने के लिए काफी इस पर सरकार दोर ध्यान दिया जा रहा है और आप देख सकते हैं कितना मन म जारा देखें कि आरी बच्ची आगे हैं हम लोग के बीच आईये इसे बाचित करते हैं क्या नम हूँ आपका अमीशा सींग अमीशा सींग कहां से आये हैं मीर गंच से मेर्गन कौन से जिला रोतास चरोतास एह हैं फार्ष टाइम आये हैं यह इससे पहले भी आच तो आप लोग उठा रहे हैं यह स्कूल छूटी होने के बाद जो भी बच्चे भी घर पर बैठे हैं आई एक बर इंदर पूरी में और यहां का मजा लीजिए क्या नम हुआ अपका अभी राश्म अपना से आप लोग आ यहां यहां पहले भी आ चुका है बहुत अच्छा ल अगर पर दोस्तों को भी रिक वेश्क कर दिए कमारे जीले में आई आए तीक है आए देखिए कुछ यहां पर हमारे भाई लोगा है घुमने फिर ने इंसे हम बादचित करेंगे और यहां के बारे में कुछ इन लोग से भी जानते हैं क्या नम हुआ भाई-जी आपका सब मेरा नाम साइजन कमा ठाकुर हुआ अच्छा करने वाले आप हैं हम लोग लोग घुमने फिर ने आए हैं हमारा कॉलेज बगल का यहां पर है बारून कॉलेज केसा सिंग बारून कोलेज तो आज हम लोग जमा करने आते तो सोचा कि चलो थोड़ा इंदर पुरी डैम देख जाए और यह काफी बढ़िया ना जारा हम लोग को देखने को मिल रहा है बहुत हो धन्यवाद देखिए इनके दोस्त बगल में खड़े हैं और मनहीं मन काफी मुस्कुरा रहे हैं अभी इनसे भी हम जानते हैं क्या नम हुआ आपका जीत कुमार मेहता अपका कहा घर हुआ आप लोगों को आना चाहिए जो टेंशन में है उन्हें अपना टेंशन मुक्ति करने के लिए चूटी पानी के लिए आना चाहिए जी आना चाहिए बहुत बहुत धन्यवाद